राधे राधे। सब्सक्राइब कीजिए सुनीता खोखर चैनल को, बेल आइकन दबाइए, कान्हा जी की वीडियो की नोटिफिकेशन पाइए।
राधे राधे, Sunita Knitting में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमने ये पाँच और छः नंबर कान्हा जी के लिए चोली बनाई थी थ्रेड के अंदर, ठीक है। अब हम इसका नीचे का घेरा बनाएंगे और यही ड्रेस मैंने पहले विंटर की ड्रेस बनाई हुई है ऊन के साथ में तीन रंग की, लेकिन आज हम इसे दो रंग की ही बनाएंगे। जो डिज़ाइन तो मतलब कि इजी है ही और देखने में सुंदर भी लगता है, ठीक है। तो आप तीन रंग रंग का बनाना चाहें तो तीन का भी बना सकते हैं, इसे मैं दो रंग का ही बनाऊंगी। और मेरे पास कमेंट आया था कि मैडम ये जो थ्रेड है हमने कैसे और कहाँ से लेना है, तो मैंने जैसे पहले ही वीडियो में बताया था कि ये मैं दुकान से लिया था, मेरे पास मुझे मिल गया था, लेकिन ये गंगा ब्रांड है और हॉबी इंडिया के नाम से ये अमेज़ोन पे आपको मिल जाएगी। आप गंगा थ्रेड भी बोलेंगे तब भी आपको ये उसमें दिखाई दे जाएगी, ठीक है। तो अमेज़ोन पे आपको ये मिल जाएगा, तो आप वहाँ से जो है इसको परचेज़ कर सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। तो चलिए अब हम इसका घेरा बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर घेरा बनाने के लिए धागा कट नहीं किया था, इसको छोड़ रखा था। अब मैं इसको यहाँ से ही शुरू करूँगी। तो मैं इसको ओपन ही बनाऊंगी, मुझे ओपन ड्रेस थोड़ा सा अच्छा लगता है। लास्ट में मैं घेरे को जोड़ दूंगी, खट्टा कर दूंगी यानी कि, ठीक है, क्योंकि इजी होता है पहनाने के लिए कान्हा जी को। तो देखिए मैं यहाँ पर इस तरीके से एक स्लिप स्टिच ले लेती हूँ और यहाँ से मैं वापस हो जाऊँगी, क्योंकि इसे फ्रंट ओपन या बैक ओपन बनाना है तो इस तरीके से हमारा वापस हो जाता है। और आपको ऐसे देखिए, अब मैं ऐसे जोड़ दूँ ना तो थोड़ा सा मेरे कान्हा जी जैसे अष्ट धातु के, तो यहाँ से पहनाने में बहुत मुश्किल होती है, तो इसलिए मैं इसे ओपन ही रखूँगी, ठीक है। तो यहाँ पर हम इस तरीके से एक दो तीन चेन बनाएंगे, ठीक है। और ये जो हर चेन में से हमने ये थर्टी फोर चेन थी मेरी स्टिच थी, सभी में से मैंने जो है दो दो बार डबल क्रोशिया लेना है। लेकिन ये जो हमने यहाँ पर किनारे पे भी बनाया था, ठीक है, तो यहाँ पर हमारी एक एक यानी कि थर्टी फोर तो ये स्टिच हो गई हमारी, एक ये इसको भी हम गिन लेते हैं और इधर से भी हम गिन लेते हैं, क्योंकि हम यहाँ किनारे पे भी स्टिच बनाएंगे। तो थर्टी फाइव थर्टी सिक्स इस तरीके से हमने, तो मैं यहाँ पर किनारे पे इस तरीके से ये देखिए ऐसे तीन चेन ले ली और यहीं पर मैं एक और डबल क्रोशिया ले लेती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर डबल क्रोशिया ले लिया, ठीक है। अब बाकी हमारी थर्टी फोर चेन है, इसमें से हर एक चेन में से हम दो दो बार डबल क्रोशिया ले लेंगे, जैसे कि हमने विंटर ड्रेस में बनाया वैसे ही हम लेंगे। ये देखिए एक और ये दो। सेम क्रोशिया लिया मैंने, मैं फिर से आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए zero point seven five M M, ठीक है। और आप सात नंबर का और पाँच नंबर का दोनों ही इस्तेमाल सकते हैं। फिर हम अगली चेन में चले जाएंगे, एक डबल क्रोशिया और फिर से इसी चेन में एक और डबल क्रोशिया, ठीक है। ऐसे हर चेन में से दो दो बार हम डबल क्रोशिया लेंगे और लास्ट में पिंक जो है यहाँ पर भी हम दो बार डबल क्रोशिया लेंगे। तो मैं यहाँ तक बना लेती हूँ, फिर आती हूँ आगे का बनाने के लिए। तो देखिए इस तरीके से हम दो दो स्टिच लेते हुए आ रहे हैं, लास्ट में आ गए हैं और यहाँ पर भी मैं इस तरीके से दो स्टिच ले लूँगी, एक और ये दो, ठीक है। ये हमारी दो दो स्टिच हो गई। मैं आपको एक बात और बताती हूँ, जैसे मैंने ये टू पार्ट्स में चोली बनाना था इसलिए मैंने इतना चोली बनाकर आपको वीडियो दिखाया। अब मैं इसी के नीचे घेरा बना रही हूँ। अगर आपको इसको जोड़ना है तो आप यहीं से ऐसे जोड़कर इसका घेरा बनाएंगे। तो ये जो आउटलाइन है ये यहीं आधा अगर आप बनाते तब तो इतना ही चाहिए, लेकिन जैसे हम फ्रंट ओपन बना रहे हैं तो आपको जब आप बनाएंगे ड्रेस, ये तो मेरा बन चुका है, तो जब आप ड्रेस पूरे बना लेंगे तो ये जो आउटलाइन है ये सबसे लास्ट में करेंगे आप, जिससे कि नीचे से लेते हुए ऊपर तक इस तरीके से आ जाए, जैसे हम फ्रंट ओपन या बैक ओपन बनाएंगे। लेकिन ये मुझे ऐसे दो पार्ट्स में बनाना था इसलिए मैंने इतना बना के छोड़ दिया, फिर मैं यहीं से दोबारा आउटलाइन कर लूँगी, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पर मेरा धागा था तो मैं ऐसे बनाती हुई यहाँ पर किनारे पे आ गई हूँ। अब यहीं से मैं वापस हो जाऊँगी, एक दो और एक तीन चेन बनाकर यहाँ से वापस हो गई। अब ये फर्स्ट चेन है हमारी, इसके अंदर मैं एक डबल क्रोशिया लूँगी, ठीक है। तीन चेन लिया और एक डबल क्रोशिया, ये देखिए फिर से मैं लेती हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करना है ये देखिए, ध्यान से देखिए, यहाँ पर मैं एक चेन ले रही हूँ, ठीक है। धागा घुमाया और यहाँ से एक चेन में छोड़ दूंगी, ठीक है। यहाँ से मैं एक चेन छोड़ूंगी और उससे अगली यहाँ पर एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी, फिर इसके साथ वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाऊंगी, ठीक है, फिर यहाँ पर एक चेन लूँगी, यहाँ पर एक चेन लूँगी, नीचे एक चेन छोड़ दूँगी। ठीक है, तो इसको छोड़कर अगली चेन में हम डबल क्रोशिया ले लेंगे, एक डबल क्रोशिया, उससे अगली चेन में एक और डबल क्रोशिया, यानी कि दो चेन में से हम दो बार कंटिन्यू दो बार हम डबल क्रोशिया लेंगे और फिर एक चेन लेंगे। जब हम एक चेन ऊपर लेंगे तो नीचे से भी एक चेन छोड़ देंगे। ठीक है, इस तरीके से हमने पूरा घेरा बनाना है। ठीक है, तो ये कुछ ऐसे आएगा, दो डबल क्रोशिया, एक चेन छोड़ी, फिर दो डबल क्रोशिया, एक चेन छोड़ी, लेकिन ऊपर भी बीच में हमने यहाँ पर एक चेन बनानी है। इस तरीके से हम सेकंड राउंड घेरे का पूरा करेंगे, यानी कि दूसरी लाइन घेरे की। ये देखिए डबल क्रोशिया और एक चेन और फिर नीचे एक चेन छोड़कर अगली चेन में। तो इसको बना लेते हैं और फिर हम थर्ड रो में आएंगे। तो देखिए हमने इस तरीके से ये सेकंड राउंड भी पूरा कर लिया है। यहाँ पर एक चेन और लास्ट में हमने इस तरीके से दो ले लिया। अब यहाँ से तीन चेन ले ली और फिर से वापस। ठीक है, अब देखिए कैसे करना है। ये जो दो हमारी डबल क्रोशिया है, यानी कि ये जो दो चेन है इनके ऊपर हमने लेना है। ये यहाँ पहले से एक तीन चेन ले ली तो ये हम इसको डबल क्रोशिया मानेंगे। इससे अगली चेन में हम इस तरीके से डबल क्रोशिया ले लेंगे। ठीक है, तो आप देखिए मैंने यहाँ पर एक तीन चेन ली और इस चेन के ऊपर मैंने डबल क्रोशिया, लेकिन इस डबल क्रोशिया के ऊपर ही आपको इसी चेन में से एक बार और लेना है, क्योंकि स्टिच बढ़ानी भी है ना। तो ये हमारी तीन स्टिच हो गई। ठीक है, यहाँ लिया और अगली चेन में हमने दो बार लिया और एक चेन जैसे हमने पहले ली थी, और ये जो एक चेन ली थी इसी को छोड़कर ये जो देखिए दो डबल क्रोशिया हमारे पहले डबल क्रोशिया में एक डबल क्रोशिया और जो दूसरा डबल क्रोशिया है चेन है इसमें हमने दो बार लेना है, एक डबल क्रोशिया और इसी में से दोबारा ले लेंगे दो डबल क्रोशिया, तीन स्टिच हो गई। ठीक है ना, एक और इसमें दो, फिर एक चेन, फिर सेम इसी तरीके से लेंगे एक डबल क्रोशिया। पहला जो है उसमें तो हम एक ही लेंगे, जो दूसरा है उसमें हम दो डबल क्रोशिया लेंगे, यानी कि इसमें से। इसी तरीके से तीसरा राउंड भी हम पूरा कर लेंगे, एक और ये दो, तीन स्टिच हो गई, पहले दो थी अब हमारी तीन हो गई, फिर एक चेन, फिर डबल क्रोशिया, फिर इसमें से दो, ऐसे करते हुए तीसरा राउंड भी पूरा कर लें। क्योंकि ये हमारी सर्दियों की तो ड्रेस नहीं है, धागे से बना रहे हैं, गर्मियों की ड्रेस है तो थोड़ी जाली वाली बनाएंगे, हवादार।
तो देखिए हमने इस तरीके से थर्ड रो भी बना के तैयार कर ली है। अब देखिए जैसे कि हम ऐसे बना रहे हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि नहीं अब ये हमारा जो है कान्हा जी को यहाँ से बनाने के लिए ठीक है, बहुत है, तो आप यहाँ पर इस घेरे को इकट्ठा कर सकते हो, ठीक है। यानी कि यहाँ से हम जा रहे हैं तो इस तरीके से स्लिप स्टिच यहाँ पर लेते हुए हम इस घेरे को कंटिन्यू कर सकते हो, ठीक है। लेकिन मैं इसे खुला ही बनाऊंगी, ओके। तो देखिए अब मैं यहाँ पर आ गई हूँ। ये देखिए हमारी सीधी साइड है, ठीक है ना। जो भी आप देख लीजिए, जो आपको सीधी रखनी हो तो आप देख लीजिएगा जहाँ पर, क्योंकि अभी हमारी दोनों तरफ से एक जैसा है, क्योंकि एक रो हमारी ऐसे आती है, जैसे अभी यहाँ आ गई ऐसे आ जाएंगी, फिर एक रो हमारी सीधी तरफ से आती है, ठीक है ना। तो इसमें दोनों तरफ से एक जैसा है। अब हम एक दो तीन बना चुके हैं, इसी तरीके से चौथी बनाएंगे, फिर से तीन चेन, एक बना चुकी थी मैं तीन चेन, फिर से वापस ये डबल क्रोशिया एक। अब देखिए यहाँ एक दो तीन स्टिच होगी, पहले दो थी तीन, अब चार हो जाएगी, फिर पाँच हो जाएगी। इस तरीके से हमारी जो स्टिच बढ़ती जाएगी। बनाने का तरीका सेम है, जितना बड़ा आपको घेरा बनाना बनाइए और फिर लास्ट का बॉर्डर जो हम बनाएंगे डिज़ाइनर बॉर्डर, वो बना के तैयार कर लेंगे। तो मैं बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाती हूँ, आपको पता ही है। ये देखिए एक और ये दूसरी चेन में हमने एक बार, यानी हम जब शुरू करेंगे, यानी कि ये डबल क्रोशिया, इसमें हमेशा लास्ट वाले में डबल करना आपने। जैसे मैंने यहाँ दो था तो लास्ट वाले में डबल किया, ऐसे अब तीन है तो एक दो तीन, तीसरे में डबल करेंगे। देखिए अब दो मैंने बना लिए और तीसरे में मैंने डबल कर देना है। एक तीन हो गया ना, पहले तो तीनों आप इस तरीके से बना लीजिए, फिर जो लास्ट वाला है उसमें एक बार और ले लेंगे, यानी कि तीसरे में हम एक बार और ले लेंगे, तो ये होगी हमारे चार स्टिच। फिर एक चेन तो लेनी है, फिर ये तीन स्टिच हो गई। तो पहले तो हम तीन हर एक में से एक एक बार ले ही लेते हैं, और लास्ट वाली जो हम देखिए एक दो और ये तीन, तीन हो गई, तीन के ऊपर तीन, ठीक है ना। ये देखिए, लेकिन ये तीसरी में हम एक बार और ले लेंगे क्योंकि हमें स्टिच बढ़ाना है, तो ये हमने एक बार ले, चार हो गई। तो लास्ट वाली जो है उसमें हमने दो ले लेनी है और फिर एक चेन, ठीक है। इस तरीके से हम पूरा बना लेंगे। जब हम दोबारा आएंगे तो ये चार है, तो हमें कैसे लेना है, एक दो तीन चार, चौथी में हम दो ले लेंगे तो पाँच हो जाएगी और एक बीच में चेन लेनी है। इसी तरीके से हमेशा एक दो तीन, चौथी में चार, पाँच हो जाएंगी। जैसे और बनाने हैं तो पाँचवीं में दो, यानी कि हमेशा आपको लास्ट वाले में दो लेनी है। इस तरीके से आप घेरा बना लीजिएगा जितना भी आपको बड़ा घेरा चाहिए। तो मैं बहुत ज़्यादा नहीं बनाऊंगी, एक दो तीन चार है हमारी। फिर उसके बाद में ये जैसे अब धागे की है तो बहुत ज़्यादा, जैसे ऊन में तो बहुत जल्दी बढ़ता है ना, इसमें थोड़ा हमारा घेरा इतनी जल्दी से नहीं बढ़ेगा। देखिए अगर यही घेरा हमारा ऊन का होता तो अभी तक इतना बन चुका होता चार रो में। और ये हमारा एक इंची हुआ तीन में, उसमें हमारा दो डबल क्रोशिया में एक इंच हो जाता है। तो मैं इसकी छः रो बना के तैयार करूँगी, ठीक है। तो मैं तीन बन चुकी है, चौथी बना रही हूँ। छः रो बनाकर फिर हम इसका डिज़ाइन आगे का बनाएंगे, ठीक है। तो देखिए मैंने यहाँ पर चार रो बना के तैयार की है, एक दो तीन चार छः मैंने बनानी थी और ये सीधी साइड से मैं ऐसे बनाती आ रही हूँ। अब मैं इनको आपस में जोड़ना चाहती हूँ क्योंकि अब ये जो खुला हिस्सा ही काफ़ी खुला है पहनाने के लिए, ठीक है। तो मैं इसको पीछे की तरफ रखना चाहती हूँ, इसलिए मैं इसको जोड़ रही हूँ। अगर मैं इसको इस तरीके से आगे की तरफ रखती तो मैंने असल में ओपन ड्रेस काफ़ी बनाई है, तो मुझे लगा क्यों ना इसको हम हाफ ओपन, बल्कि इससे भी ज़्यादा ओपन, यानी कि हाफ ओपन ही होता चाहिए तो चोली चोली खुली छोड़ना, लेकिन मैं काफ़ी नीचे तक इसको खुला छोड़ के फिर इसका घेरे को बनाऊंगी। तो ये देखिए इस तरीके से तो मैं डिज़ाइन भी बनाऊंगी तो वो घेरा आपका सेट रहेगा। और यहाँ से आप आराम से कान्हा जी को पीछे की तरफ से मैं ऐसे पहनाना चाह रही हूँ ड्रेस को इस तरीके से, ठीक है। तो अब मैं क्या करती हूँ, देखिए ज़रा कैसे हमने जोड़ना होता है, और थोड़ा ये आपको आ भी जाएगा, ये देखिए, ठीक है ना। अब मैं यहाँ से इसको एक चेन मैंने यहाँ पर ले लिया है, देखिए। अब मैं इसको यहाँ से, ये जो हमारी यहाँ तीन चेन होती है, यहाँ से ऐसे मैं इसको स्लिप स्टिच करके ऐसे जोड़ दूंगी, बस। ये देखिए जुड़ गया ना। तो ये हिस्सा हमारा खुला काफ़ी है, यहाँ हम डोरी डाल देंगे इस तरीके से पीछे की तरफ, और चाहे तो आप यहाँ प्रेस बटन वगैरह लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं शुरू कर देती हूँ। अब ये देखिए चार हो गए ना, पांचवा राउंड। तो यहीं से मैं इसी तरीके से एक दो तीन, ठीक है ना, इसी के ऊपर हो गया ना। अब ये देखिए एक दो तीन चार थी हमारी, जैसे मैंने बताया था आपको। स्टिच बढ़ाती हुई मैं दो राउंड पूरे कर लूँगी, ठीक है। छः हो जाएंगे, फिर उसके बाद हम अपना डिज़ाइन बनाएंगे। तो चार के ऊपर मैंने चार स्टिच ले ली, और जैसे मैंने बताया था लास्ट वाली चार चौथी है तो इसके अंदर एक और ले लेंगे, बढ़ा देंगे, जिससे ये हमारी पाँच हो जाएगी। फिर एक चेन लेंगे और इसी तरीके से हम इस राउंड को पूरा करके यहाँ आके जोड़ देंगे। तो देखिए हम बनाते हुए यहाँ पर आ गए। ये हमने तीन चेन बनाई थी, ठीक है। यहाँ पर हमने एक दो तीन और चौथी चेन में डबल किया है, एक चेन बना ली है। अब यहाँ से तीन चेन थी, इसके ऊपर यहाँ पर हम इसे स्लिप स्टिच करके ऐसे जोड़ देंगे। तो ये हमारी पांच रो बन के तैयार हो गई है, ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। अब इसी तरीके से हम छठी बना लेते हैं। तो मैं पूरी बना लेती हूँ, फिर आती हूँ।
तो देखिए हमारी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः रो बन के तैयार हो गई है। और अब हम अपना कलर चेंज करेंगे। इसे और बड़ा करना है तो आप इसी तरीके से इसको आगे की तरफ बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक चेन बना ली और एक, दो, तीन, और यहाँ पर हम स्लिप स्टिच करके इसको इस तरीके से जोड़ देंगे, ठीक है। अब यहाँ से हम कलर चेंज करेंगे, हमें बहुत ज़्यादा घेरा नहीं बनाना है, ठीक है, ज़्यादा ज़्यादा हम इतना ही बनाएंगे। अब हम अपना पिंक कलर जो है लगाएंगे। तो हम इस तरीके से या तो नोट बांध कर इसको लगा सकते हैं, देखिए ऐसे किया, ठीक है। और यहाँ पर ये हमारा जो धागा है एक, इसको हम इस तरीके से खींच लेंगे और इसको पिंक वाले को इसके अंदर से निकाल कर ये देखिए ऐसे, ठीक है, लगा लेंगे। इसको हम यहीं छोड़ देंगे क्योंकि हमें बाद में ज़रूरत होएगी। अब हम पिंक कलर इस तरीके से ले लेंगे और यहाँ पर हम इस तरीके से चेन बनाएंगे। ये हमारा सातवां रो शुरू हो गया, ठीक है। इसको हम ग्रीन को यहीं छोड़ेंगे और यहाँ से हम इस तरीके से बनाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए एक ही डबल क्रोशिया ही हो गया एक तरह से, और ये एक चेन में हम इस तरीके से लेंगे, फिर से लेंगे एक, दो, तीन और ये चार। तो ये हमने इस तरीके से चार डबल क्रोशिया लिया है। तो देखिए हमारा चार बार डबल क्रोशिया हो गया एक ही चेन के अंदर से, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इस धागे को ऐसे दबाते हुए जाएंगे, ठीक है। यहाँ से एक, दो, तीन, तीसरी चेन में एक, दो, तीन, ये देखिए एक, दो, तीन, तीसरी चेन में इस तरीके से डबल क्रोशिया ले लेंगे। ये हमने डबल क्रोशिया ले लिया, ठीक है। अब हम एक, दो चेन लेंगे और इस तरीके से धागे को घुमाएंगे और यहाँ से साइड से, यहाँ से नहीं, यहाँ से साइड से इस तरीके से डबल क्रोशिया लेंगे। एक, दो, तीन, चार, ठीक है। <clears throat> फिर से एक, दो, तीन, तीसरी चेन में इस तरीके से धागे को घुमाएंगे और एक, दो, तीन, तीसरी चेन में फिर से डबल क्रोशिया लेंगे।
फिर दो चेन और फिर यहाँ साइड से इस तरीके से चार बार डबल क्रोशिया लेंगे। एक, दो, तीन और ये चार। ठीक है? फिर तीसरी चेन में इस तरीके से हम एक लेस बनाकर तैयार करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हम किनारे पे आ गए हैं और यहाँ पर बीच में हमारी देखिए एक, दो और तीसरी ये तीन चेन छोड़ रहे थे, यानी कि तीसरी में ले रहे थे। तो यहाँ पर अब हम ये जो हमारा धागा है चार डबल क्रोशिया लेने के बाद में हम यहाँ से जो हमने शुरू किया था यहाँ पर पहले चेन में इस तरीके से डालकर ये हम अपना दूसरा धागा इसे छोड़ देंगे और ग्रीन को उठा लेंगे। और ये जो दो स्टिच है, चाहे तो आप इस तरीके से स्लिप स्टिच ले लीजिएगा और इसको ऐसे खींच दे, खींचकर अपना फिर ग्रीन लगा लीजिएगा, ऐसे भी कर सकते हो। ये देखिए, ठीक है। और इसको यहाँ पर पिंक को छोड़ देंगे। अब हम ग्रीन से बनाना शुरू करेंगे। तो यहाँ पर हम इस तरीके से चेन लेंगे, एक, दो और ये तीन, ठीक है। इसको थोड़ा ऐसे ऐसे खींच लेंगे। तीन चेन लेकर हम जो है यहाँ से ये देखिए ये जो जॉइंट है यहाँ यहाँ हमने तीन तीन चेन लेके यहाँ पर इसको जोड़ना है। अगर आपका हाथ टाइट है तो आप इस तरीके से चार चेन भी ले सकते हैं, ठीक है। जैसे मैंने अब चार ले लिया, इस तरीके से मैं यहाँ पर ये देखिए पीछे की तरफ से ऐसे इसको जोड़ दूंगी, ठीक है। फिर से देखिए एक, दो, तीन, चार, चार ले लिया मैंने और यहाँ पीछे से इस तरीके से इसको जोड़ दूंगी। ये देखिए, तो ये राउंड हमने ग्रीन कलर से इसी तरीके से बना लेना है। एक, दो, तीन, चार चेन बनाई और ये जो बीच का हिस्सा है हमें इस तरीके से ये देखिए ऐसे नहीं जोड़ना, ठीक है, नहीं तो ये ऊपर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। ऐसे नहीं जोड़ना, इसे हमने पीछे से इस तरीके से इसको ऐसे लाना है और सिंगल क्रोशिया करके ऐसे जोड़ देना, तो जिससे ये बाहर की तरफ ऐसे दिखाई दे, ठीक है ना। फिर देखिए एक दो तीन चार, इसको ऐसे फोल्ड करना है और पीछे से ऐसे उठाना है धागे को और इसे इस तरीके से सिंगल क्रोशिया से जोड़ देना है। तो ये लाइन हमारी पीछे की तरफ ऐसे आएगी, सामने की तरफ से नहीं दिखाई देगी। तो देखिए हमने इस तरीके से चार चेन बनाकर ऐसे पीछे की तरफ जोड़ते आए हैं। अब जहाँ से हमने शुरू किया था यहाँ पहुँच गए, तो यहीं पर इसी चेन में हम इस तरीके से इनको आपस में जोड़ देंगे। ये देखिए स्लिप स्टिच, ठीक है। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से एक लाइन सी आई है और ये हमारा सीधी, ये हमने पीछे की तरफ किया है, तो इस तरीके से ये हमारे लेस जो है ऐसे नज़र आ रही है। अब देखिए क्या करना है, यहाँ पर हम इस तरीके से एक चेन लेंगे और ये जो हमारी चार चार स्टिच है जो हमने इस तरीके से बनाई है, इसके अंदर से हमने लेना है। ऐसे घुमाया, डबल क्रोशिया लिया, एक डबल क्रोशिया, ये दो डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया लेने के बाद हम एक बार घुमाएंगे, एक बार और घुमाएंगे, दो बार घुमाएंगे और यहाँ से हम ट्रिपल क्रोशिया लेंगे। दो बार घुमाना पड़ता है ट्रिपल क्रोशिया में। ऐसे किया, पहले दो का एक करेंगे, फिर दो का एक करेंगे और तीसरी बार फिर दो का एक, ठीक है। ये होता है ट्रिपल क्रोशिया। फिर घुमाएंगे एक दो और फिर से इस तरीके से लाएंगे, दो का एक, दो का एक, फिर दो का एक, तीन बार ऐसे की। तो तीन ट्रिपल क्रोशिया लेंगे हम, दो डबल क्रोशिया लिया, तीन हम ट्रिपल क्रोशिया लेंगे, दो का एक, दो का एक और ये दो का एक, ठीक है। दो डबल क्रोशिया, तीन ट्रिपल क्रोशिया हो गया हमारा। और अब दो बार हम डबल क्रोशिया लेंगे, एक और ये दो। तो देखिए दो डबल क्रोशिया इधर, दो लास्ट में, बीच में तीन ट्रिपल क्रोशिया, ठीक है। इस तरीके से लेने के बाद में ये देखिए ये जो हमारी चेन है ये इस तरीके से इसमें हम सिंगल क्रोशिया से ले लेंगे, ठीक है। ऐसे ले लिया, फिर घुमाया, फिर अगली जो स्टिच है एक छोड़ देनी, एक में हमने ये जो है डबल क्रोशिया ट्रिपल क्रोशिया लेना है, दूसरी में हम सिंगल क्रोशिया लेंगे और फिर अगली में हम इसी तरीके से ऐसे लेंगे और ये डबल क्रोशिया लेंगे, एक दो डबल क्रोशिया, तीन ट्रिपल क्रोशिया, एक बार हो गया, दो, ऐसे घुमाया और तीन ट्रिपल क्रोशिया, एक डबल क्रोशिया में एक बार घुमाते हैं और दो डबल क्रोशिया, एक और ये दो। ठीक है, सात स्टिच हमारी टोटल हो रही है। फिर ये अगली जो चेन है ये उसमें से ऐसे सिंगल क्रोशिया, सिर्फ एक स्टिच, फिर यहाँ पर इसी तरीके से, तो ये हमारा डिज़ाइन ऐसे बनेगा। एक में सिंगल क्रोशिया और एक में सात स्टिच आएंगी, दो डबल क्रोशिया, तीन ट्रिपल क्रोशिया और दो डबल क्रोशिया। ठीक है, इस तरीके से हम इसको पूरे को बना लेते हैं। तो देखिए हम लास्ट में आ गए हैं। ये हमने सात स्टिच बनाई, दो डबल क्रोशिया, तीन ट्रिपल क्रोशिया और दो डबल क्रोशिया। अब यहाँ पर सिर्फ एक रह गया जिसमें कि हम इस तरीके से सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, और यहाँ पर हम चाहे तो आप ये इस तरीके से डबल क्रोशिया ऐसे बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर हमारा ख़त्म ही हो गया एक तरह से। तो अब यहाँ पर देखिए, चाहे तो इस तरीके से देखिए, मैं आपको ऐसे डबल क्रोशिया ले लेती हूँ। ये ले लिया मैंने डबल क्रोशिया, जैसे हम यहाँ पर सिंगल क्रोशिया लेके इस तरीके से, और यहाँ पर मैं स्लिप स्टिच लेके इसको इस तरीके से, तो यहाँ पर हमने सिंगल क्रोशिया लेके, यहाँ डबल क्रोशिया लेके, तो यहाँ पर आठ स्टिच हो गई हमारी एक तरह से। या आप डायरेक्ट भी इसको जोड़ सकते हो। डायरेक्ट कैसे जोड़ोगे, जैसे हमने यहाँ पर इस तरीके से सिंगल क्रोशिया लिया, ठीक है, और फिर आप सीधा एक चेन ले लीजिएगा, क्योंकि और यहाँ पर ऐसे जोड़ दीजिएगा। ठीक है, और यहाँ पर ऐसे धागा निकाल के कट कर देंगे, क्योंकि अब हमें पिंक लगाना है, इस कलर का काम नहीं है। तो देखिए हमने इसको कट कर दिया, हटा दिया। अब हम पिंक से क्या करना है, कहीं से भी देखिए यहाँ पर हमने छोड़ा हुआ था, तो यहीं से हम साइड से ऐसे ले लेंगे। ठीक है, इधर लगा लिया। अब हमने सिर्फ आउटलाइन करनी है और इस धागे को भी हम इस तरीके से दबाते हुए जाएंगे, या बाद में आप क्रोशिया से भी खींच सकते हैं, जैसे भी आपको ठीक लगे। ठीक है, तो हर चेन में से सात स्टिच है, हर चेन में से हम सिंगल क्रोशिया लेंगे। ये आउटलाइन करेंगे हम इस तरीके से, ढीले हाथों से, बहुत टाइट नहीं। ये देखिए इस तरीके से हर चेन में से एक एक बार सिंगल क्रोशिया। अगर आपका हाथ टाइट है तो आप जो है थोड़ा सा या तो एक चेन ले लीजिएगा बीच में, तो देखिए एक एक सिंगल क्रोशिया हर चेन में से मैं ले रही हूँ। जब हम यहाँ सेंटर में ये देखिए इस तरीके से आ जाएंगे, पहले मैं यहाँ ले लेती हूँ एक सिंगल क्रोशिया, ठीक है। फिर हमने नीचे से ऐसे लेना है, ऐसे किया, ऐसे खींच के लाए और यहाँ पर ले लिया, ठीक है। फिर आगे चेन में चले गए। इस तरीके से बस हमने सिंपल सा सिंगल क्रोशिया ले लेना, हर चेन में से मैं एक एक बार ले रही हूँ, ये देखिए। और यहाँ पर लेने के बाद में नीचे की तरफ से ऐसे जाना है और ऐसे लेके आना है लंबा धागा। तो बस हमने इतना सा ही बस करना है और हमारा ड्रेस जो है तैयार हो जाएगा। फिर हम डोरी डालेंगे। तो देखिए सिंगल क्रोशिया करते हम लास्ट में आ गए जहाँ से शुरू किया था हमने, और इसे यहाँ पर ख़त्म कर देंगे। स्लिप स्टिच लेंगे, धागा हमने कट कर रखा है पहले से ही, और यहाँ से इस तरीके से स्लिप स्टिच लेके धागे को हमने कट कर दिया। तो ये हमारी आउटलाइन हो गई। और हमने इस तरीके से डबल क्रोशिया, सॉरी डबल धागे से हमने ऐसे एक चेन बना के तैयार कर ली क्रोशिया से, देखिए जो हमारी बेल्ट की जगह लगेगी। तो देखिए चोली जो हमने बनाई थी यहाँ से एक दो तीन रो बनाई थी, तो ये जो हमारी लास्ट वाली रो है यहाँ से हम इस तरीके से जो है कच्चा करते हुए ये डोरी को हम ऐसे कहीं से भी उलझा लीजिएगा किनारे से, और ऐसे आपको बस खींच के डालते जाना है, ठीक है ना। ऐसे ऐसे किया, फिर ऐसे डाल दिया, या किसी मोटे क्रोशिए से या सेफ्टी पिन से भी ऐसे करके आप कमर पे डोरी को डाल देंगे। तो ये देखिए हमारी ड्रेस बन गई है और ये कुछ इस तरीके से नज़र आ रही है। हमारे हमने फ्रंट साइड रखा है और इसको हमने बैक साइड, क्योंकि यहाँ पर हमने डोरी पीछे की तरफ ऐसे आ जाएगी। आप चाहे तो आगे ही, लेकिन मैंने इसको बैक साइड में ही रखना है क्योंकि आगे से ज्वेलरी वगैरह हम पहनाएंगे। अब गर्मियों की ये ड्रेस है तो ज्वेलरी भी पहनाएंगे और इसके साथ का आप कैप बना सकते हो, लेकिन इसके साथ में आप अच्छे अच्छे मुकुट भी, मतलब कि अब तो गर्मी आ गई, इतने दिन से पगड़ी और क्या कहते हैं टोपी डालते आ रहे हैं, तो अब थोड़ा सा कान्हा जी इसके साथ अगर आप कैप बनाना चाहें तो इसके साथ गोल कैप भी बना सकते हैं। तो मैं इसकी कैप की वीडियो भी ज़रूर डालूंगी। तो फिलहाल आप इस तरीके की अच्छी सुंदर सुंदर कलर की आप ड्रेस बना सकते हो गर्मी के लिए, अपने कान्हा जी के लिए। होली आ रही है, फेस्टिवल आ रहा है, तो आप किसी भी फेस्टिवल पे इसको पहना सकते हो गर्मियों के। बहुत ही प्यारी सी लग रही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। राधे राधे।